जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब फैमिली पर। आर्मी की तरफ से army aoc मतलब army ordnance corps के अंदर जो आपकी भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, इसके ऊपर ऑलरेडी हम कंप्लीट वीडियो बना चुके हैं, लेकिन कई सारे कैंडिडेट को ये डाउट है कि physical में क्या क्या यहाँ पर देखा जाएगा। उसके बाद इसमें सिलेक्शन प्रोसेस को लेकर भी आपके डाउट है। ऑनलाइन एप्लीकेशन की डेट के ऊपर कंप्लीट हम वीडियो बना चुके हैं, जिसको आप देख सकते हैं। इसके अलावा डिफेंस जॉब के अपडेट प्राप्त करने के लिए आज ये चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों आपको बता दें army ordnance corps के अंदर जो आपकी भर्ती होने वाली है, सबसे पहले आपको इसमें फॉर्म अप्लाई करना है एंड उसके बाद जो आपका प्रोसेस होने वाला है, इसमें शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट को ही यहाँ पर एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। एडमिट कार्ड आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर आएगा, जहाँ पर इसमें आपको कंप्लीट डिटेल्स आपको मिल जाएगी, कब कहाँ पर आपका physical टेस्ट होना है। उसके बाद रिटन एग्जाम के लिए आपका एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। आपको बता दें सबसे पहले यहाँ पर दो अलग अलग पोस्ट पर आपकी भर्ती होने वाली है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आपके ट्रेड्समैन मेट के physical क्राइटेरिया के बारे में। physical क्राइटेरिया की अगर हम बात करें तो 1500 मीटर मतलब डेढ़ किलोमीटर की यहाँ पर आपकी रनिंग होगी मेल कैंडिडेट के लिए, जो कि फिजिकल एंडोरेंस टेस्ट आपका होने वाला है, जिसमें यहाँ पर आपको छः मिनट का टाइम डायरेक्शन मिलने वाला है। काफ़ी अच्छा टाइम आपको मिलेगा। 1500 मीटर की आपकी दौड़ होगी जिसमें आपको छः मिनट का टाइम मिलना है। उसके बाद अगर हम बात करें आपको वेट कैरी करके लेके जाना है यहाँ से, जहाँ पर वेट का जो रहेगा फिफ्टी के जी आपका वेट रहेगा, यानी पचास किलोग्राम का वेट आपको डिस्टेंस की बात करें तो 200 मीटर में लिए आपको लेकर जाना है इस वेट को। जहाँ पर आपको टाइम डायरेक्शन की बात करें तो यहाँ पर आपको 100 सेकेंड का टाइम मिलने वाला है। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर ईएसएम के लिए जो अलग क्राइटेरिया दिया गया है, इसके अलावा अगर हम बात करें इसमें फीमेल कैंडिडेट के लिए रनिंग की, तो फीमेल कैंडिडेट के लिए भी सेम यहाँ पर डिस्टेंस दी जाएगी रनिंग की, जहाँ पर आठ मिनट इनको टाइम ज़्यादा मिलने वाला है, मतलब आठ मिनट छब्बीस सेकंड इनको टाइम डायरेक्शन मिलने वाला है। इनको वेट जो कैरी करके लेके जाना है वो फिफ्टी के जी वेट लेकर जाना है, जिसकी डिस्टेंस आपकी दो सौ मीटर की रहेगी, जिसमें तीन मिनट पैंतालीस सेकेंड यानी कि दो सौ पच्चीस सेकेंड आपके टोटल यहाँ पर मिलने वाले हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें physical मेजरमेंट टेस्ट जो आपका क्वालिफाइंग करने के लिए होता है, जो कि आपका विथआउट शूज़ के यहाँ पर हाइट मेज़र की जाती है, जो कि एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए। उसके बाद अगर हम बात करें इसमें चेस्ट की, तो चेस्ट आपका एट्टी वन पॉइंट फाइव मतलब साढ़े इक्यासी सेंटीमीटर आपका होना चाहिए और चेस्ट एक्सपेंड यानी कि फुलाने पर आपका पचासी सेंटीमीटर आपका चेस्ट हो जाना चाहिए। वेट की बात करें तो आपका फिफ्टी के जी यहाँ पर होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें फायरमैन के लिए तो यहाँ पर 1600 मीटर की आपकी दौड़ होगी, जहाँ पर आपको टाइम डायरेक्शन अगर हम बात करें तो छः मिनट मिलने वाला है। और फीमेल कैंडिडेट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको टोटल टाइम आठ मिनट छब्बीस सेकंड का मिलने वाला है। उसके बाद जो आपका यहाँ पर जो अलग अलग क्राइटेरिया जो दिया गया हाइट और चेस्ट एंड वेट का, तो यहाँ पर लगभग ये आपका सेम रहने वाला है। इसके अलावा यहाँ पर कई सारे टेस्ट आपके लिए जाएंगे। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट होता है आपका रिटन एग्जामिनेशन। तो रिटन एग्जाम के सिलेबस को आप ध्यानपूर्वक देख लीजिएगा, जो, जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक इसके अंदर दिए गए वो सब आप कवर कर लीजिएगा, तभी आप इस एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हैं। अभी तो यहाँ पर परसेंटेज बेस पे आपको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। अगर आपको शॉर्ट लिस्ट में नाम आता है तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। एंड इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।